हेलो गाईज गूड आफटरनोन कैसे हैं आप लोग आप लोग बहुत अच्छे होंगे देखी आज मैं बना रही हूँ मटन चूस्ता यह यह तरण पचवनी दोनों मिक्स है चूस्ता भी है पचवनी भी है आज मैं बना रही हूँ इसको और देखिए इतना फ्रेस कर दी हूँ और फ्रेस करना है इसको साफ सफाई करना है और मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ देखिए ये वो जिरी है और इसको मैं बना रही हूँ कि देखिए कैसे मैं बना रही हूं इसको मैं बना के दिखाती हूं मुझे तो बहुत पसंद आता है आप लोगे कैसे लगता है प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताईएगा फ्रेंड जो नहीं खाते हैं उनके लिए मैं माफी चाहूंगी जो खाते हैं वो कमेंट करके जरूर बताएं कि यह देखे थोड़ा सा कलेजी यूलीजी है इसको थोड़ा नाप्राई करूंगी यह देखी घर रही हूं भूजीय टाइप कर बनाऊँगी थोड़ा सलाहिती आधा कि चलेजी कि नीक वहां चर्वोधा और बोदा है इसको मैं भूण के बनाऊंगे थोड़ा बहुत और ऐ और इसको मैं बना रही है, बोईल हो जाएगा तो पीस करने में अच्छा लगता है, चोटा-चोटा पीस हो जाता है, इसे नहीं हो पाता, सिलिप करता है हाँ से, देखिए, देखिए, तेल कम दी, क्योंकि इसमें भी तेल है, यह प्याजवज दे देती हूं, भूजा रहा है, दे दी हूं पहले से, और मैं बना रही हूं, फ्रेंड, पचवनी, खसी का पचवनी, और चुस्ता मटन पचवनी भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, और यह देगे, चर्वी रखी हूं, यह मसाला पिशने के लिए रखी हूं, मसाला पिश लेती हूं, फिर मैं आपको दिखाती हूं, तब तक यह भून, मतलब डाल दोंगे, भूजाएगा, तो मसाला पिश लोंगी, ज्यादा टाइम नहीं लेगा, मिक्सर जाल में पिशना है, टाक से पिश के, मैं आपको दिखाती हूं, फ्रेंड आप लोग हमारा सपोर्ट कीजिए, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं मिलता, मैं ब्लॉग बनाओं, ब्लॉग शूट करूँ, सॉरी फ्रेंड, अगर ऐसा टाइम मिलता है, तो कभी कभी मटन चिकन आ जाता, तो यह मेरे लिए स्पेशल रेशिपी आप लोग के लिए भी रहता है, मैं चाहती हूं कि आप तक पहुंचे आप लोगों तक, आप लोग भी देखिये, ऐसे बनाए, कि आप लोग भी देखिये, देखिये, यह देखिये, यह नमक देदी, नमक देदी, मुझे बहुत पसंद है पुचाओने, मैं बंगल में थी ना तो मेरे पापा बनाते थे, बहुत अच्छा से बनाते थे, यह पॉपा, यह गोड़ी है फ्रेंड, खजी का गोड़ी चार्टो ला रहे हैं, उसका भी रेसिपी आज दिखा देंगे, आज नहीं बनाएंगे, कितना क्या खाएंगे, काली पूजा था फ्रेंड इधर, इसलिए, काली पूजा में इधर पाठा का बली चड़ता है, तो हम लोग खाते हैं, अब मेरे पापा आने वाले हैं, मेरे पापा आएंगे तो मैं बनाएंगे, तो भी दिखाऊंगे, अपने पापा को भी दिखाऊंगे, देखिएगा मेरे पापा को, मेरे पापा इस ब्लोग में मैं अपने पापा को लाऊंगी, आप लोग सपोर्ट दिएगा फ्रेंट मेरे पापा आएंगे तो मैं आप लोग को दिखाऊंगी पापा को मैं पापा वोत अच्छे हैं देखिए अभी मैं बना रही हूं चुस्ता इधी चर्बोदा उपर से दे रही हूं चर्बी है ताकि मतलब गल ना जाए भूनते टाइम गल जाता है देखिए यह देखिए कास्मीरी लाल मिर्च देदी कलर होने के लिए स्वाद भी आता है और बन भी जाता है सब मसाला सला देदी हूं फ्रेंड क्योंकि इसमें देखिए थोड़ा सबसे देती हूं लाल नहीं दिख रहा है लाल दिखेगा तो और अच्छा लगेगा देखिए फिर आज मैंना डबल लाइट जला के रखी हूं टेबल लाइट एक ठोल लगा के रखी हूं ताकि लाइट आएगा तो बढ़िया दिखेगा इसका क बढ़ जाएगा आप लोग बने रहें मेरे इस ब्लोग में देखिए प्रेंड आप लोग सपोर्ट किजिए हमारा हमारा भी वीडियो आगे जाए हम भी चाहते हैं आगे बढ़ना मेहनत करते हैं जो करते हैं थोड़ा फिर भी मेहनत करते हैं अब इसको में कुकर में डाल देती हूं देखिए कितना अच्छा कलर दीख रहा है ऐसे फ्रेंड डालना बहुत मुस्किल लगता है एक बर कड़ा ही पकड़ो उसमें गिरा दो तो अच्छा रहता है देखिए नहीं डाल पा रहे हूं वही करती हूं कड़ा ही उठागा देखिए डाल देखिए पान कराही दोपर उसका मसल अच्छा डाल देते हैं देखिए इसमें पानी डाले अब पंद कर देती हूं अब कुपकर में बिठा दूंगी और वहीं होगा बेटा बाहर देखना इधर नहीं है अब बन गया देखिए मेरा रेडी हो गया अब मैं खाना निकालती हूं फ्रेंड प्लीज फ्रेंड आप लोगको हमारी ये रेसीपी खसी का पचावनी कैसा लगा ओजरी और चुस्ता लाई थी थोड़ास पचावनी था मि देखिए कैसा लगा आप लोगो को कॉमेंट करके चरूर बताएगा देखिए कैसा दीक खुसबूत इतनी अच्छी आ रहे कि बताओं क्या बताओं नहीं बताओं बहुत टैस्टी यम्मी यह देखिए पर्मा गरम रोटी और यह मतन चोस्ता आप लोग भी कभी ऐसे बना क की गंटी दबाना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारी वीडियो को शेयर करें थाइंक यू फ्रेंड्स